तो क्या हल है गाइस मेरा नाम है शिवम और आज की वीडियो है QCY T3 के बारे में तो आज हम इसे अन्बॉक्स करेंगे इस वीडियो में और हर इक चीज के बारे में बात करेंगे जो आपके लिए जानने जरूरी है इसको खरीदने से पहले तो यह एक QCY T3 और पहली नजर में आपको देखने पर यह की चीज आपके दिमाग में आईगी इसको देखते ही की एपल एरपोर्स की तरह दिखते हैं बिलकुली और हमलब कुछ सेंस में एपल एरपोर्स की तरह दिखने में और आजकल ओलमोस्त हर एक हरेक ट्रूली वारल एरपोर्स के तरह ही दिखते हैं और टिपिकली हरेक ट्रूली वारल एरपोर्स की कुछ इसी तरह से फंक्शनिंग होते हैं और इनकी भी कुछ-कुछ वैसी है पर यहां पर काफी सारे कुछ चीज़े हैं जो आपके लिए जाननी बहुत जादा जरूरी है इनको खरीदने स यहां पर इमेज दी हुई है इन एरफोंस की बाकी इसके पीछ हम देख सकते हैं कि यहां पर आपको सेक्यूरिटी कोड दिया हुआ है जिसको आप स्क्राच करके चेक कर सकते हैं कि और यहां पर इसके साथ कुछ इसके वीचर्स दी हुए है कुछ इंफोर्मेशन दी है जो फाइव तो शिक्स हार्स है, स्टैंड बाइ टाइम में वन फिफ्टी आर्स और इसके अंदर इन्पूट है फाइव वोल्ट फाइव हंडड़ मिली अम्पियर की और साथ इसकी ब्लुटूथ प्रोफाइल्स पें जैसे की HFP, HSP, A2DP और AVRCP तो यह ती सारी बॉक्स की रेडिंग पर अब इसे जल्दी से अन्बॉक्स कर लेते हैं और देखते हैं कि अपने कैसे एरफोन्स तो यह एरफोन्स बेसे निकाल लेते हैं बाहर एक बर इसको दो मिन बाद में देखते हैं तो इसकी सिवा यहां पर एक छोटी सी micro USB केबल मिलती है हमें इसको चार्ज करने के लिए केस को और एक यूजर मैनूल जिसको आप पढ़ सकते हैं फ्री टाइम में पर हमेशाएद इसकी जरूरत ना पढ़े पर एक बर एक लेह देख लेते हैं कैसे हैं यहां पर अपर तो आयरे मिलकुल आ को पते हौन साब रण की कौपी आ लगते हैं पर काफी अच्छे लग रहे याभीं प्रीrese कहले क्लिप ब्लस के अब आगे चलते हैं और इसको रिव्यू करते हैंrr कि सबसे बेहले बात करते ह इसके design के और build quality की तो यहाँ पर जो earbuds है वो सारे का सारी प्लास्टिक में बना हुआ है मतलब यहाँ पर rechargeable case से लेके इसके earbuds हर एक चीज प्लास्टिक में हैं और मैं किसी भी angle से यह नहीं कह रहा है कि बहुत ही बढ़िया तरह का प्लास्टिक लगा हुआ है यहाँ पर थोड़ा से चीपर इंफिरियर से प्लास्टिक है और यह तब ही चलेगा अगर आप इसकी अच्छी देख बाल रखते हैं अगर आप इसे बहुत ही ज्यादा स्ट्रेस करेंगे तो यह तोट भी सकता है पर यह कहने के बाद यहाँ पर यहाँ पर यह ज़्यादा स्मॉल और पोटेबल साइज में और बहुत ही ज्यादा असानी से आपकी पॉकेट में फिट हो जाता है इस के सामने आपको दो LED इंडिकेटर देखने को मिलेंगे फ्रंट में जो की चार्जिंग और बैटरी इंडिकेशन के लिए हैं यहां की हला कि दो आपको LED इंडिकेटर दियों है पर अगर यह तीन चार होते थे बहुत ही सादा कन्वीनेंट होते यूज करने में एक और च दालते हैं और अटमेटिकली ओफ हो जाते हैं जब भी आप उसको बापिस रख देंगे और अगर आप इसे मैनूली ओन ओफ करना चाहते हैं तो आप इसके स्टेम्स को 8 से के लिए होल्ड करके रखें जिससे यह ओन हो जाएंगे यह आपल एयर पोर्ड जाइन आप कह सकते अगरेदे एरबर्ड्स होते हैं इसके सिलिकोन एयर टिप्स अची चीज हैं जो कि दोनों चीज़ एं अच्छी बिया बुरी भी है अच्छी चीज यह कि अंदर आपको बहुत ज़्यादा कम रूम कि रिक्वायरमेंट होती है के सेंदर और और एक और चीज यह है कि जब आपको बहुत ही ज़्यादा मुश्किल होते हैं गानों में बेस डूडने की और साउंड कॉलिटी के बारे में हम थोड़ी दिर बाद में बात करेंगे पर अगर आप इस सारे इस्यूस को फिक्स करना चाहते हैं तो यहां पर एक छोटा सा जुगार आप लगा सकते हैं कि अच्छी हो जाएगी पर यहां पर एक छोटी सी प्रॉब्लम में यह है कि इस चुगार में थोड़ी दिक्कत है इस चीज की कि जब भी आप इसे केस में वापिस जालना चाहेंगे तो यह पूरा नहीं है उसके अंदर तो आपको इसे उतार के डालना पड़ेगा वापिस कर सकते हैं तो यह से चोटी सि दिक्कत है इस तो फोलोटी सिथे तो जब साल नहीं है कि यह श्मिर सब्सक्रान सब्साइब भी पर चुटी आपको शोचों नहीं है तो मैं यह बहुत जाएंज साल है अगर आप इस दो भाड भी दंग से रखें पर ते हाड़ पर गिरा मुलाब उमीद ऐसा लगता है कि इतना जादा मजबूत तो नहीं है इसके अंदर प्लास्टिक तो जब भी आप इस एरफोंस को यूज कर रहे हैं तो बहुत स्यादा ध्यान से उस करें तो आगे जलते हैं और बात करते है इसके कुछ essential features की जो हमारे को QCy में देखने को मिलते हैं तो सबसे पहला feature इसके अंदर है pairing issue ने प्रहण पार में ऐगा उससे पहले Bluetooth 5.0 तो सबसे फीचर इसके अंदर हमारे को Bluetooth 5.0 देखने को मिलता है तो उसके साथ जो Bluetooth 5 की और भी qualities हैं वो भी इसके साथ आ जाती है जैसे कि अच्छी range, अच्छी audio quality और कम से कम lag पर unfortunately हमारे को यहाँ पर multiple device connectivity नहीं मिलती तो अगर आप इस earphones को multiple devices से connect करना चाहते हैं तो वो नहीं कर सकते आप इसके अंदर अगली चीज हमारे पास है touch control तो यहा कर सकते हैं वो इस assistant के लिए और swipe up और down कर सकते हैं volume को change करने के लिए और 2 second के लिए hold भी कर सकते हैं अगर आप इसके अंदर skip करना चाहते हैं ट्रैक को यहाँ पर हमारे को इस earphone से मिलता है वो यह है कि यह IPX5 water rated है तो इसका मतलब यहाँ पर यह कुछ splashes और sweat भी सेहन कर सकत हैं अब इक और चीज नमारे को यहाँ पर जो मिलते है वो यह है कि बहुत ही बड़ी है इसके अंदर battery life है तो यहाँ पर जो case है उसके अंदर आपको 600 mAh की capacity देखने को मिलती है और जो earbuds है उसके अंदर 60 mAh की तो एक बार earbuds को charge करने पर आपको 5-6 hours of battery backup देखने को मिलेगा औ उसके बाद आप कर सकते हैं वापिस इसको case में डाल सकते हैं तो उस एक और बार इसको फिल कर देगा तो ऐसे टोटल यह चार बार earbuds को recharge कर सकता है तो इन टोटल अगर आप calculate करें तो आपको almost 20 hours to 24 hours का battery backup मिलेगा जो बहुत ही जादा बढ़िया है और एक और जो बहुत ही ज इसक्लूसिवली audible.com के लिए तो साइन अप करें 30-day free trial के लिए और साथ में तीन टाइटल मिलेंगे आपको और आप किसी भी time cancel कर सकते हैं अपना सब्सक्रिप्शन और अगर आप साइन अप करते हैं तो अपनी सपोर्ट शो कर सकते हैं इस चैनल के प्रती तो आप इस यहां पर जो QCY T3 के अंदर है वो यह है कि आप इसके earbirds को single unit भी यूज कर सकते हैं तो बजाए कि दोनों यह बर्ट को बाहर निकाल के यूज करने के आप एक को बाहर निकाल के भी यूज कर सकते हैं तो जिसे कि आप कोई कॉल लेना चाहते हैं या फिर music सुनना चाहते है और साथ ही साथ आप चाहते हैं कि आप अपनी सराउंडिंग्स की भी अवेरनेस रखें तो उसके लिए आप इसे single unit भी यूज कर सकते हैं पर यह थी सारे अच्छे फीचर QCY T3 के बारे में पर यहां पर एक चोटी से प्रॉब्लम भी है इसके साथ वो यह है कि इसके इसके पर खेंशन आता है तो होता कि दोनों एरफों आपस में पेर होने से मना कर देते हैं हो नहीं पाते हैं और आपके फोन में लेफ्ट और राइट दोनों अलग लग आते हैं पर इसका चोटा सा फिक्स भी है कि अगर आपको यह प्रॉब्लम आते तो आपस यूज कर सक जो कि मतलब जब आपके साथ यह इसु हो रहा हो तो आप क्या करें एरफोंस को जब बाहर निकालते हैं उसे 8 seconds के लिए होल्ड करके रखें तो उससे वह ओफ हो जाएंगे उसके बाद उसको 20 seconds के लिए होल्ड करके रखें जिससे कि वह रिसेट हो जाते हैं उसके बाद आप एरफोंस को वापिस केस में डाल दीजिए और वापिस निकाल लीजिए तो उससे यह मोश्च पॉबबिली इसु सॉल्व हो जाना चाहिए पर इस आपको रोज रोज फेस नहीं करने पड़ेगी सब कभी-कभी करने पड़ते हैं जैसे कि तीन से चार हफतों के बीच में पर अब आगे सबसे इंपोर्टेंट पार्ट किसी भी ऑडियो डिवाइस का चाहिए वो हैडफोंस पीकर्स ओं या एरफोंस हो या फिर कोई भी चीज जिसमें से ओडियो निकलती हो जो कि है साउंड कॉलिटी तो साउंड कॉलिटी के लिए एरफोंस बहुत ही साथा बढ यह आपको बिल्कुल इससे नफरत हो जाएगी अब इससे यह मत समझें कि इसके अंदर जो ड्राइवर्स हैं वो बहुत स्यादा बुरे क्वालिटी के हैं पर यह सब हो रहा है इस सिलिकॉन एरटेप्स की वज़ए से जो नई से जीप सी दिया इसके अंदर लोग प्रोफ इसके उतार के लगा दीची जो रेगुलर इरटेप्स होते हैं हमारे वो अगर आप इसमें चेंज कर देंगे तो बिल्कुल यह वाज पलट जाती है बहुत एकदम बढ़िया सी हो जाती है मलत जमीन आसमन का फ़रक पड़ता है अगर जब आप एरटेप्स चेंज कर देते तो होगा कि जैसी आप एरटेप्स चेंज कर देते हैं तो सील बहुत ज़्यादा प्रॉपर बनती है और साउंड क्वालिटी उसी वज़े से बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है और इसके आइसोलेशन भी बढ़िया हो जाती है तो बहुत कम सुनती है तो यह चोटा सा तर तो उसके लिए आपको लग से एरेटेप्स करी करने पड़ते हैं या फिर आप इसके अंदर ड्रिल करके थोड़ी जगा भी बना सकते हैं मतलब ट्राय कर सकते हैं पर उसके सिवा यहाँ पर सिर्फ एक चीज रहिए इस वीडियो में बात करने के लिए जो की है इसका प्रा प्राइस यह एरफों बहुत ज़दा बड़िया हैं बस हलाक कि आप बहुत से ज़दा दिक्कते इल करने पड़ते हैं इस एरफों के साथ तो परिसनली मैं यही कहूंगा कि यह बिल्कुल बेरेक्यमेंडड एरफों नहीं हैं ट्रूली वारलेस एरफों तो अगर आप कोई आप चैनल के सब्सक्राइब कर सकते हैं और कने नोटिफिकेशन के सब्सक्राइब कर सकते हैं पर यह थी आज की वीडियो अगर आई तो प्ल जल्दी अगली वीडियो में